हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Shivani art classes में। तो फ्रेंड्स, आज अपने इस वीडियो में हम आधुनिक चित्रकार एवं प्रसिद्ध मूर्तिकार देवी प्रसाद राय चौधरी के विषय में जानेंगे। जो भी फ्रेंड्स चैनल पर नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें जिससे आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो। देवी प्रसाद राय चौधरी। देवी प्रसाद राय चौधरी जो कि एक प्रसिद्ध चित्रकार एवं मूर्तिकार के रूप में जाने जाते हैं और इनको जो प्रसिद्धि मिली है वो मूर्तिकार के रूप में ज़्यादा मिली है। तो इनका जो जन्म है वो 15 जून 1899 को पूर्वी बंगाल यानी बांग्लादेश के रंगपुर जिले के ताजहट नामक गांव में हुआ था। ये संपन्न जमींदार घराने से संबंधित थे और बचपन से ही कला के प्रति इनका काफ़ी रुझान था, जिसे देखते हुए इन्हें 1914 में अवनीन्द्रनाथ टैगोर से कला शिक्षा ग्रहण करने के लिए भेजा गया। तो इनके जो प्राथमिक गुरु थे, कला शिक्षक थे, वो अवनीन्द्रनाथ टैगोर थे। बाद में देवी प्रसाद राय चौधरी ने हिरणमय राय चौधरी के साथ कला स्टूडियो में मूर्तियों की मॉडलिंग व मूर्तिकारी सीखी थी। जब इनकी कला शिक्षा पूर्ण हो गई तब देवी प्रसाद राय चौधरी ने Indian Society of Oriental Art College Kolkata में शिक्षण कार्य प्रारंभ किया था और जहां पर इनका संपर्क इटली के चित्रकार बायस से हुआ था और इन्होंने बायस से ही पश्चिमी चित्रण पद्धति यानी विशेष रूप से तैल चित्रण सीखा था। इनके द्वारा तैल माध्यम में बनाया गया पहला जो उत्कृष्ट चित्र माना जाता है वो है दुर्गा पूजा यात्रा। इन्होंने मूर्तिकला की जो प्रारंभिक शिक्षा ली मूर्तिकला की हिरण्यमय हिरण्यमय राय चौधरी के निर्देशन में ली और तैल रंग की शिक्षा इन्होंने इटली के चित्रकार बायस से सीखा। देवी प्रसाद राय चौधरी एक ऐसे चित्रकार थे जिनकी चित्रण शैली उनके गुरु अवनींद्रनाथ टैगोर से मिलती जुलती थी। देवी प्रसाद राय चौधरी ने जल रंग, तैल रंग एवं पेस्टल में भी चित्रण किया है और इन्होंने व्यक्ति चित्रण भी बनाया है जिसमें रविंद्रनाथ टैगोर, ओसी गांगुली और पर्सी ब्राउन प्रमुख थे। पर्सी ब्राउन। देवी प्रसाद राय चौधरी के द्वारा तैल माध्यम में बनाया गया पहला उत्कृष्ट चित्र दुर्गा पूजा यात्रा माना जाता है। देवी प्रसाद राय चौधरी ने सन उन्नीस सौ उनतीस में मद्रास कला स्कूल में प्रधानाचार्य के पद पर नियुक्त हुए थे।
और सन 1955 में जापान के टोक्यो शहर में आयोजित यूनेस्को कला सेमिनार का अध्यक्ष भी देवी प्रसाद राय चौधरी को नियुक्त किया गया था। भारत सरकार ने इन्हें सन उन्नीस सौ अट्ठावन में पद्म भूषण से सम्मानित किया और साथ ही रविंद्र भारती विश्वविद्यालय द्वारा डीलिट की उपाधि भी दी गई थी। पटना स्थित शहीद स्मृति का निर्माण भी देवी प्रसाद राय चौधरी ने किया था और जिसमें यह दिखाया गया है कि एक वीर पुरुष झंडा ले जा रहा है और छह अन्य जो हैं वो ब्रिटिश की पुलिस की गोली से लगने से नीचे गिर गए हैं, शहीद हो गए हैं। तो इस तरह से आपने देवी प्रसाद राय चौधरी से संबंधित जानकारी प्राप्त की और अब हम इनकी प्रसिद्ध कृतियों को देखेंगे। सबसे पहले इनकी जो प्रसिद्ध कृति है वो है लेप्चा गर्ल, जो कि 1925 में इन्होंने टेम्परा और वॉश टेक्निक में बनाया हुआ है। नेक्स्ट है ग्रीन एंड गोल्ड, हरा और स्वर्ण, जो कि जल रंग में निर्मित है और यह लंदन में दिखाई गई इनकी कृति है सबसे पहले। नेक्स्ट है निर्वाण, जो कि तैल रंग में निर्मित है। नेक्स्ट है ब्रिज, पेस्टल रंगों में निर्मित है। नेक्स्ट है दुर्गा पूजा शोभा यात्रा, जो कि तैल रंग में निर्मित है। और भूतिया औरत, तिब्बत की बालिका, नेपाली लड़की, मुसाफिर, खतरनाक रास्ते, तूफान के बाद, स्नान का घाट और आरती, ये इनकी प्रसिद्ध कृतियां हैं। अब हम इनकी प्रसिद्ध मूर्तियों के विषय में देखेंगे। सबसे पहले इनकी प्रसिद्ध मूर्ति है शहीद स्मारक, जो कि 1956 में निर्मित की गई है, बनाई गई है और इसमें सात आकृतियां आपको दिखाई देंगी जो कि पटना में स्थित है और ये शहीद स्मारक कांस्य माध्यम में इन्होंने बनाया है। दूसरी जो मूर्ति है इनकी श्रम की विजय, श्रम की विजय जिसे ट्रम्प ऑफ लेबर भी कहते हैं और ये भी कांस्य माध्यम में निर्मित किया है इन्होंने। ये नई दिल्ली में स्थित है और उन्नीस सौ छप्पन में इन्होंने महात्मा गांधी की एक मूर्ति बनाई थी कांस्य में निर्मित। नेक्स्ट है स्वतंत्रता स्मारक। स्वतंत्रता स्मारक जो है ये दांडी मार्च पटेल मार्ग नई दिल्ली में बनी हुई है और इसमें अनेकता में एकता को दर्शाया गया है। इसमें ग्यारह आकृतियां दिखती हैं, ग्यारह व्यक्तियों को इसमें चित्रित किया है इन्होंने और इसका जो नेतृत्व कर रहे हैं वो महात्मा गांधी जी कर रहे हैं। ये 21 मीटर गुणित चार मीटर है स्वतंत्रता स्मारक, जो कि उन्नीस सौ बहत्तर में इन्होंने बनाया था। स्वतंत्रता स्मारक उन्नीस सौ बहत्तर में निर्मित किया था इन्होंने। नेक्स्ट है ध्वंस देवता, अंतिम प्रहार, सड़क बनाने वाले जब शीत ऋतु आती है। सड़क बनाने वाले जो है ये प्लास्टर में बनी हुई है।
भूख से पीड़ित स्नान करती हुई नारी, ये इनकी प्रसिद्ध मूर्तियां हैं। महान चित्रकार एवं मूर्तिकार देवी प्रसाद राय चौधरी का निधन कोलकाता में 15 अक्टूबर 1975 को 76 वर्ष की आयु में हुआ। ये देखिए इनकी जो श्रम की विजय नामक मूर्ति है, तो आप देख सकते हैं श्रम की विजय चित्र में ये जो मूर्ति इन्होंने बनाई है, ये मूर्ति शिल्प की रचना देवी प्रसाद राय चौधरी ने कांस्य माध्यम में की है और इसकी जो स्थापना है उन्नीस सौ उनसठ में चेन्नई यानी कि मद्रास में समुद्र के किनारे की गई। इस स्थल के निकट देश का प्रथम श्रमिक दिवस मनाया गया था। इस संयोजन में चार व्यक्तियों द्वारा एक चट्टान को बलपूर्वक लुढ़काने में होने वाले कठिन परिश्रम को दर्शाया गया है। बहुत ही प्रभावशाली ढंग से प्रदर्शित किया गया है। साथ ही इसमें कठिन परिश्रम के दौरान होने वाली जो शारीरिक मुद्राएं होती हैं, शरीर की मांसपेशियों के खिंचाव को दर्शाया गया है। चट्टान उलटने के काम में लगे चारों श्रमिकों के शरीर पर एक छोटा सा अधोवस्त्र है तथा सिर पर केवल एक पतला कपड़ा है। ये एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि श्रम की विजय मूर्ति में वस्त्र कैसे वस्त्र दर्शाए गए हैं, यानी कहाँ पर वस्त्र दर्शाए गए हैं। तो सिर पर एक पतला कपड़ा, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर इनके सिर पर एक पतला कपड़ा है केवल और कमर पर एक वस्त्र है। और ये श्रमिक जो हैं लकड़ी के कुंदे द्वारा, ये जो लकड़ी का कुंदा है विशाल कुंदे के द्वारा इस चट्टान को हटाने का प्रयास कर रहे हैं। इस मूर्ति में मूर्तिकार द्वारा श्रमिकों के सामूहिक परिश्रम और प्रयास को दर्शाया गया है, जो कि बड़े कठिन कार्य को सफलतापूर्वक निष्पादित करते हैं, इसीलिए इसका नाम भी जो है वो श्रम की विजय है। और ये देवी प्रसाद राय चौधरी ने कांस्य माध्यम में निर्मित किया है। इसमें उनकी मूर्तिकार की कला व तकनीकी काफ़ी मतलब सफल पूर्व सफलतापूर्वक जो निष्पादित की गई है। इसमें यथार्थवादी शैली का पूर्ण प्रभाव भी देखने को मिलता है और जन सामान्य वर्ग के जीवन के प्रति जो संघर्ष है उसको सशक्तता के साथ दर्शाया गया है। नेक्स्ट इनकी जो मूर्ति है ये आप देख सकते हैं, शहीद स्मारक, सॉरी ये स्वतंत्रता स्मारक है, जिसमें गांधी जी इसका नेतृत्व कर रहे हैं दांडी मार्च के रूप में, और इसमें 11 व्यक्तियों को इन्होंने चित्रित दिखाया है।
ग्यारह व्यक्तियों को इसमें दिखाया गया है और सबसे पहले गांधी जी को दिखाया गया है। तो ये पटेल मार्ग नई दिल्ली में स्थित है और ये 21 मीटर और गुणे चार मीटर इसका माप है। तो यहाँ पर अनेकता में एकता को दर्शाया गया है। ये भी इनकी काफ़ी फेमस मूर्ति है और एग्ज़ाम में कई बार पूछी गई है कि स्वतंत्रता स्मारक नामक मूर्ति किसने बनाई, देवी प्रसाद राय चौधरी ने बनाई और इसमें जो नेतृत्व कर रहे हैं वो गांधी जी कर रहे हैं। नेक्स्ट इनकी जो मूर्ति है ये है शहीद स्मृति, जिसे शहीद स्मारक भी कहते हैं। तो पटना में स्थित इस शहीद स्मृति का निर्माण देवी प्रसाद राय चौधरी ने किया था, जिसमें यह दिखाया गया है कि एक वीर पुरुष झंडा ले जा रहा है तथा छह अन्य उसके साथ हैं, उसके साथी जो कि ब्रिटिश पुलिस की गोली लगने से नीचे गिर गए हैं। शहीद स्मारक मूर्ति शिल्प की स्थापना सन 1956 में पटना सचिवालय भवन के बाहर की गई है। कांस्य धातु से बनी है ये मूर्ति और इन मूर्तियों की जो ढलाई की गई है वो सबसे पहले इटली में की गई थी, उसके बाद इन्हें पटना यानी कि बिहार में स्थापित किया गया। इसमें सात पुरुषों को दिखाया गया है जिन्होंने राष्ट्रीय ध्वज फहराने के प्रयास में अपने प्राणों का बलिदान दे दिया। इनके चेहरे पे जो भाव है वो देशभक्ति के भाव से ओतप्रोत दिखाया गया है। तो ये सभी देवी प्रसाद राय चौधरी की प्रसिद्ध मूर्तियां हैं, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज आपने देवी प्रसाद राय चौधरी के विषय में जानकारी प्राप्त की। उम्मीद करते हैं आज का वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने सभी ग्रुप्स में। TGT, PGT, KVS, NVS, D triple S B, L T grade के लिए, डीएसएसबी के लिए, बीएफए, एमएफए, जो भी आर्ट की प्रिपरेशन कर रहे स्टूडेंट हैं उन सभी के लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इनसे रिलेटेड प्रमुख क्वेश्चन को लेके आएंगे। आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें जिससे आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.